क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है? ग्लूकोज और sucrose are soluble in water but cyclohexane और बेंजीन, साइक्लोहेक्सेन और benzene are insoluble in water, explain. ऐसा क्यों होता है? आंसर पे नहीं जाते, पहले एक्सप्लेन करते समझते हैं। क्वेश्चन क्या है उसे समझिए। क्या बोल रहा है कि ग्लूकोज और सुक्रोज वाटर में सॉल्यूबल है, लेकिन साइक्लोहेक्सेन या बेंजीन क्या है, इनसॉल्यूबल है। क्यों? सबसे पहले तो ये समझिए, ऑलमोस्ट ऑल ऑर्गेनिक में वाटर सॉल्यूबल होने के लिए हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाना होगा। क्या बनाना होगा? हाइड्रोजन बॉन्डिंग। समझिएगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अब बात आती है हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाटर किसके साथ बनाएगा? मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, जो क्या क्या होगा, फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन या कभी-कभी क्लोरीन। ये कंडीशन है हाइड्रोजन बॉन्डिंग के लिए। अब होता क्या है देखिए, किसमें, ग्लूकोज में। ग्लूकोज में 5 OH ग्रुप प्रेजेंट होता है। कितने? 5 OH ग्रुप। देखिए ये हुआ, यहां पे क्या होता है, OH, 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 OH और यहां पे CH2OH। तो ध्यान दीजिए, और ये सब पे क्या होगा, हाइड्रोजन, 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 हाइड्रोजन। तो क्योंकि ग्लूकोज में क्या होता है, 5 OH ग्रुप होता है जो वाटर के साथ क्या करता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाता है। इसी टाइप से सुक्रोज में क्या होता है, 8 OH ग्रुप होता है जो वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाता है, और इसलिए ये सब क्या होता है, वाटर में सॉल्यूबल होता है। कैसे होता है थोड़ा समझिए। देखिए वाटर का स्ट्रक्चर क्या हो, ग्लूकोज का देखिए OH, ये मान लीजिए OH। अगर हम ऑक्सीजन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखें तो क्या होता है, 3.5, 3.5 और हाइड्रोजन का 2.1। यहां पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कितना है, 1.4। इसी टाइप से अब देखिए वाटर, वाटर में भी OH है, तो यहां पे भी देखिए क्या होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होगा, जिसके कारण यहां पे पोलैरिटी डेवलप होगा, पार्शियल निगेटिव पार्शियल पॉजिटिव, यहां पे पार्शियल पॉजिटिव पार्शियल निगेटिव, और इन दोनों के बीच में क्या होगा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग का फॉर्मेशन होगा। कोई दिक्कत? लेकिन साइक्लोहेक्सेन में क्या होता है, साइक्लोहेक्सेन, या फिर बेंजीन। यहाँ पे क्या है, ये कार्बन और ये हाइड्रोजन, इस कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में पोलैरिटी डेवलप नहीं होता है। तो साइक्लोहेक्सेन में या बेंजीन में ना ही OH ग्रुप है और ना ही यहाँ पे पोलैरिटी डेवलप हो रहा है, जिसके कारण ये क्या होता है, इनसॉल्युबल होता है। कोई दिक्कत? अब आते हैं आंसर पे। देखिए क्या लिखा हुआ है, a glucose molecule contain 5 OH group while a sucrose molecule contain 8 OH group. Thus glucose and sucrose undergoes extensive hydrogen bonding. किसके साथ? With water, hence these are soluble in water. But cyclohexane and benzene don't contain OH group, hence they cannot undergo hydrogen bonding with water and as a result are insoluble in water. कोई दिक्कत? आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, ध्यान दीजिए। What are expected, what are the expected product of hydrolysis of lactose. Question में बोल रहा है कि लैक्टोज को जब हम हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो क्या प्रोडक्ट मिलेगा। समझिए, लैक्टोज क्या है, एक डाइसेक्राइड्स है जिससे मिलके वो बना है। आप हाइड्रोलाइसिस कीजिएगा तो जिससे मिलके बना है, हाइड्रोलाइसिस करने के बाद वही क्या देगा, प्रोडक्ट देगा। जस्ट लाइक देखिए क्या है, लैक्टोज। लैक्टोज का जब आप क्या कीजिएगा, हाइड्रोलाइसिस, हाइड्रोलाइसिस, तो क्या मिलेगा, ग्लैक्टोज प्लस आपको क्या मिलेगा, ग्लैक्टोज और ग्लूकोज। तो हाइड्रोलाइसिस करने पे, लैक्टोज के हाइड्रोलाइसिस करने पे आपको क्या मिल रहा है बताइए, ग्लैक्टोज और ग्लूकोज, ग्लैक्टोज और ग्लूकोज। अब समझिए, क्या एक क्वेश्चन में यही रह सकता है कि लैक्टोज के हाइड्रोलाइसिस करने पे क्या मिलेगा? ये एक क्या है, डाइसेक्राइड्स। डाइसेक्राइड देखिए आपका ये क्वेश्चन किस चैप्टर से, बायोमोलिक्यूल से। इसमें डाइसेक्राइड्स आपको 3 पढ़ना है। एक आपका क्या है, सुक्रोज, और एक क्या है, माल्टोज। समझिएगा, कहने का मतलब सुक्रोज को जब हम हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो क्या प्रोडक्ट मिलेगा और माल्टोज को हाइड्रोलाइसिस करने पे क्या प्रोडक्ट मिलेगा, क्योंकि यही डाइसेक्राइड्स है तो हाइड्रोलाइसिस पे आएगा तो मेनली यही क्वेश्चन आएगा। तो देखिए सुक्रोज तो हम शुरू से पढ़ें, क्या मिलता है, ग्लूकोज प्लस फ्रुक्टोज। अब देखिए माल्टोज को हाइड्रोलाइसिस करने पे क्या मिलता है हम लोग को, ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज।
glucose plus glucose. तो इस टाइप से थ्री डाइसेक्राइड्स है, आपको ये तीनों याद होना चाहिए। अगर आप अल्फा बीटा में जाइएगा तो लैक्टोज में ये क्या होता है, बीटा डी गैलेक्टोज और बीटा डी ग्लूकोज। माल्टोज में क्या होता है, अल्फा ग्लूकोज और अल्फा ग्लूकोज। लेकिन सुक्रोज में क्या होता है, अल्फा ग्लूकोज और बीटा डी फ्रुक्टोज मिलता है। तो ये होता है हाइड्रोलाइसिस। कोई दिक्कत? चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, how do you explain the absence of aldehyde group in the penta acetate of D glucose. समझिए, हम लोग ग्लूकोज का जब स्ट्रक्चर बनाए तो क्या देखे थे, ओपन स्ट्रक्चर भी होता है और क्लोज स्ट्रक्चर भी होता है। तो ओपन स्ट्रक्चर में एल्डिहाइड ग्रुप होता है, लेकिन क्लोज स्ट्रक्चर कब बनता है, जब एल्डिहाइड ग्रुप का कार्बन और फिफ्थ नंबर का ऑक्सीजन के साथ क्या होता है, बाइंड क्लोज चेन बनता है, तब तो वहां पे क्लोज चेन बन रहा है। तो ध्यान दीजिए क्या कहना चाह रहे हैं हम। देखिए ये आपका क्या है, open structure, open structure of glucose का, ये क्या है, ओपन स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज। ये आपका क्या है, क्लोज स्ट्रक्चर ऑफ किसका, ग्लूकोज का, क्लोज स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज। जब ओपन स्ट्रक्चर है तो देखिए यहाँ पे क्या एल्डिहाइड ग्रुप सी एच ओ, ये फ्री है। जब इसको हम हाइड्रोक्साइल एमीन यानी एन एच टू ओ एच से रिएक्शन कराते हैं तो क्या बनता है, ग्लूकोज ऑक्साइम बनता है। लेकिन समझिए जब क्या बना, क्लोज, क्लोज में देखिए क्या होता है, यहां से जब ये एसिटिक एनहाइड्राइड से आप रिएक्शन करा दीजिए, किसके साथ, एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ। जब एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन करेगा क्लोज चेन ऑफ ग्लूकोज तो आपको क्या मिलेगा, ग्लूकोज पेंटा एसिटेट। क्या मिलता है, ग्लूकोज पेंटा एसिटेट। अब क्योंकि यहां पे आप देखिए एल्डिहाइड ग्रुप आपको दिख रहा है नहीं, लेकिन यहां पे ओपन चेन में एल्डिहाइड ग्रुप था, जिसके कारण ये किससे रिएक्शन, रिएक्शन किया, हाइड्रोक्साइल एमीन एन एच टू ओ एच, और क्या बना, ऑक्साइम का फॉर्मेशन किया। लेकिन एक्चुअल में जो पेंटा एसिटेट होता है वो ओपन चेन में स्टेबल नहीं होता है, वो क्लोज चेन में स्टेबल होता है। अब यहां पे देखिए आपको एक भी C H O group present नहीं है। फर्दर इसे अगर हम एन एच टू ओ एच से रिएक्शन कराएंगे तो नो ऑक्साइम यानी कोई प्रोडक्ट नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे C H O group aldehyde group free नहीं है। तो ये समझने के लिए ऐसा नहीं है कि यही सिर्फ हाइड्रोक्साइल एमीन, ऐसा नहीं है, एल्डिहाइड का वो सब रिएक्शन ओपन चेन देगा जो हम लोग एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड में पढ़े थे। कहने का मतलब ओपन चेन को अगर हम एच सी एन से रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा, एडिशन प्रोडक्ट मिलेगा। लेकिन ग्लूकोज पेंटा एसीटेट को एच सी एन से रिएक्शन कराएंगे तो एडिशन प्रोडक्ट नहीं मिलेगा। और क्या पढ़े थे याद कीजिए, फेलिंग सॉल्यूशन।
जब ओपन चेन को फेलिंग सॉल्यूशन से रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा, रेड पीपीटी। लेकिन ये क्लोज पेंटाएसिटेट को हम फेलिंग सॉल्यूशन से रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पे रेड पीपीटी का फॉर्मेशन नहीं होगा। कोई दिक्कत? चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।